नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं। 1932 आधारित स्थानीय नीति पर गरमाई Jharkhand की राजनीति। Jharkhand की राजनीति में स्थानीयता नियोजन नीति अक्सर सुर्खियों में रही है। आदिवासी मूलवासी भीतरी बाहरी की राजनीति में प्रायः सभी दलों ने नेता अपना अपना नफा नुकसान देखते हुए बयान देते रहते हैं। बता दें, बोकारो में एक कार्यक्रम के दौरान मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के 1932 खतियान आधारित स्थानीय नीति पर दिए बयान के बाद फिर से यह मुद्दा सुर्खियों में है। आजसू ने हेमंत सोरेन के इस बयान पर जहां कटाक्ष किया है, वहीं कांग्रेस ने मुख्यमंत्री के बयान का समर्थन किया है। हेमंत सोरेन ने कहा था कि 1932 का मुद्दा अब भी कायम है। इस दिशा में लंबी छलांग लगाने से वह दो कदम पीछे हटे हैं। बता दें, आजसू पार्टी के केंद्रीय अध्यक्ष सुदेश महतो ने इसे हेमंत सोरेन का चुनावी बयान करार देते हुए कहा है कि जब जब राज्य में कहीं चुनाव आने वाला होता है तब तब झामुमो और हेमंत सोरेन को 1932 की याद आती है। उन्होंने कहा है कि उनके लिए 1932 का खतियान एक मुद्दा हो सकता है, आजसू के लिए यह मामला है। उन्होंने कहा है कि जब तक राज्य में 1932 आधारित स्थानीय नीति और नियोजन नीति लागू नहीं होता, आजसू पार्टी चुप्पी नहीं बैठेगी। उन्होंने कहा है कि विधानसभा के पटल पर आजसू पार्टी का जो स्टैंड रहा है उससे वह पीछे हटने वाले नहीं हैं। Cm Hemant ने कहा, मैं केंद्र की नीतियों से परेशान हूं। Jharkhand के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन बीआईटी मेसरा के उनहत्तरवें स्थापना दिवस पर आयोजित कार्यक्रम में शामिल हुए। Cm Hemant सोरेन ने नीति आयोग पर निशाना साधा है और कहा है कि जिस तरह से कार्य हो रहा है, एक दिन राज्य में डिजास्टर आएगा। बता दें, बीआईटी मेसरा के उनहत्तरवें स्थापना दिवस के अवसर पर बिरला सभागार में आयोजित कार्यक्रम में Cm Hemant सोरेन ने कहा है कि जिस तरीके से नीति आयोग काम कर रहा है और जिन नीतियों के तहत काम कर रहा है वह राज्य में डिजास्टर लाएंगे और हम बचने की स्थिति में नहीं होंगे। Cm Hemant सोरेन ने कहा है कि नीति आयोग की टीम Jharkhand का दौरा करके गई है और इस बात से टीम को अवगत कराया गया है। बीआईटी मेसरा के उनहत्तरवें स्थापना दिवस पर संस्थान को लेकर Cm Hemant सोरेन ने कहा है कि हम इस परिसर के लिए भी कार्य कर रहे हैं। बीआईटी मेसरा की समस्या के समाधान के लिए सिंगल विंडो सिस्टम का इंतजाम किया जाएगा। इस अवसर पर उन्होंने कहा है कि Jharkhand को प्रकृति ने बहुत सलीके से सजाया है। बीजेपी का स्नेह मिलन समारोह। Jharkhand बीजेपी की ओर से स्नेह मिलन समारोह का आयोजन किया गया। इसमें नवनियुक्त प्रदेश अध्यक्ष बाबूलाल मरांडी ने कार्यकर्ताओं को संबोधित करते हुए लोकसभा चुनाव की तैयारी में जुटने का आह्वान किया है। बता दें, स्नेह मिलन के जरिए Jharkhand बीजेपी ने अगले वर्ष होने वाले लोकसभा और विधानसभा चुनाव में सभी सीट जीतने का संकल्प लिया है। Jharkhand बीजेपी के नवनियुक्त प्रदेश अध्यक्ष बाबूलाल मरांडी के पदभार ग्रहण के मौके पर पार्टी द्वारा आयोजित कार्यक्रम में बड़ी संख्या में नेता कार्यकर्ता उपस्थित हुए। इस मौके पर Jharkhand बीजेपी के प्रदेश प्रभारी लक्ष्मीकांत वाजपेयी ने बूथ जीतो चुनाव जीतो का आह्वान करते हुए सभी कार्यकर्ताओं से 2024 के चुनावी लक्ष्य को पूरा करने का आह्वान किया है।
मुख्यमंत्री बेरोजगारी भत्ता योजना नहीं उतरी धरातल पर। 2019 के चुनाव के वक्त झामुमो ने कई वादे किए थे, उनमें से एक था बेरोजगार युवाओं को भत्ता देना। यह योजना अब ठंडे बस्ते में जा चुकी है। वहीं सीएम जिस सारथी योजना को लॉन्च करने वाले थे उसे भी स्थगित कर दिया गया है। हालांकि इसकी जानकारी किसी को नहीं है कि आखिर क्यों कार्यक्रम को रद्द कर दिया गया। बता दें, पूरे शहर बैनर पोस्टर से अटा पड़ा है। राजधानी के सभी चौक चौराहों पर एक ही योजना का जिक्र है कि आज से मुख्यमंत्री सारथी योजना शुरू होने जा रही है। इस पोस्टरों को बेरोजगारी की मार झेल रहे प्रतिभाशाली युवा उम्मीद भरी निगाहों से देख रहे थे। बता दें, कार्यक्रम का समय और स्थान तय हो चुका था। श्रम नियोजन और प्रशिक्षण विभाग की ओर से अधिकारियों को आमंत्रण पत्र भी प्रेषित किया जा चुका था। उसी विभाग के कुछ पदाधिकारी रांची विश्वविद्यालय के आर्यभट्ट सभागार भी पहुंच गए, लेकिन वहां सन्नाटा पसरा था। गार्ड ने कहा कि यहां कोई कार्यक्रम नहीं है। सरकार की तरफ से 14 जुलाई की शाम को एक विज्ञप्ति जारी कर अपरिहार्य कारणों का हवाला देते हुए कार्यक्रम स्थगित करने की जानकारी दे दी गई थी। Cm Hemant को बीआईटी में याद आई स्टूडेंट लाइफ। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने कहा है कि जब भी मैं बीआईटी मेसरा के परिसर में आता हूं, अलग ही एहसास होता है। मैं आज यहां बतौर मुख्यमंत्री आपके समक्ष उपस्थित हूं। मैं यहां का छात्र रहा हूं और आज बीआईटी मेसरा के वाइस चांसलर मुझे चीफ मिनिस्टर साहब कहकर संबोधित कर रहे हैं। यह एक ऐसा अनुभव है जिसको मैं स्वयं ही समझ सकता हूँ। हमने ऐसा वक्त इस परिसर में बिताया है जब हमारा देश एक बड़े रिफॉर्म्स की ओर बढ़ रहा था। सभी राज्यवासियों के लिए गौरव की बात है कि वर्ष उन्नीस सौ बावन में देश का यह तीसरा तकनीकी संस्थान Jharkhand प्रदेश में स्थापित हुआ। मुझे लगता है कि देश आज़ाद होने के बाद इस राज्य को इंडस्ट्रियलिस्ट हो या साइंटिस्ट हो, चाहे नई ऊंचाइयों को छूने की चाह रखने वाले लोगों हो, सभी ने अलग अलग तरीके और नज़रों से सजाने और संवारने का प्रयास किया है। Jharkhand के जनसेवकों का हड़ताल खत्म, सत्रह से काम पर लौटेंगे। दो महीने से अधिक से चल रही Jharkhand के जनसेवकों की हड़ताल सरकार के स्तर पर हुई पहल के बाद खत्म हो गई है। कृषि मंत्री बादल पत्रलेख ने नेपाल हाउस स्थित कार्यालय में Jharkhand राज्य जनसेवक संघ और कृषि विभाग के बीच हुई वार्ता में जनसेवक संवर्ग का ग्रेड पे यथावत रखने पर सहमति बनी है। इसके बाद तेरह सौ आंदोलनरत जनसेवकों ने सत्रह जुलाई से काम पर लौटने की घोषणा की है। अन्य सभी मांगों की पूर्ति पर भी सहमति बनी है। इसके लिए विभाग के स्तर से शीघ्र आगे की कार्रवाई की जाएगी। बता दें, Jharkhand सरकार के स्तर पर हुई सफल वार्ता के आधार पर Jharkhand राज्य जनसेवक संघ ने अपने दो महीने से अधिक तक चली अनिश्चितकालीन हड़ताल की वापसी की घोषणा की। वहीं सत्रह जुलाई से सभी आंदोलनरत तेरह सौ जनसेवक अपने कार्यालयों में योगदान देंगे।
बाबा फौजदारी नाथ के दरबार में पैंतालीस हजार ने किया जलाभिषेक। dumka जिले के बासुकीनाथ में श्रावण मास में हर साल आयोजित होने वाले राजकीय श्रावणी मेला महोत्सव 2023 के बारहवें दिन शनिवार को बाबा फौजदारी नाथ के दरबार में दिन भर कांवरियों का तांता लगा रहा। शिव की भक्ति में डूबे श्रद्धालुओं ने पूरे श्रद्धा भाव से बाबा बासुकीनाथ का जलाभिषेक किया। बता दें, सावन मास में बासुकीनाथ की रौनक देखते ही बनती है। तीन बजे भोर से ही मंदिर प्रांगण में कांवरियों की कतार लग जाती है। बोल बम के जयकारे से मंदिर परिसर गूंजमय हो जाता है। शनिवार को सरकारी पूजा के बाद गर्भगृह का पट खोल दिया जाता है। वहीं कांवरिया जलार्पण करना शुरू कर देते हैं। शिवगंगा घाट व मेला परिसर भी दिन भर कांवरियों से पटा रहा। मंदिर प्रबंधन के अनुसार पैंतालीस हजार कांवरियों ने आज बाबा बासुकीनाथ का जल से अभिषेक किया है। गुमला पुलिस ने 35 गोवंश लदे ट्रक को किया जब्त। Jharkhand में पशु तस्करी थमने का नाम नहीं ले रहा है। गुमला जिले में पुलिस ने गुप्त सूचना के आधार पर कार्रवाई करते हुए आठ तस्करों को गिरफ्तार किया है, जो गोवंश को छत्तीसगढ़ से Jharkhand ला रहे थे। पुलिस ने ट्रक को रोका तो चालक ट्रक रोककर भागने लगा। ट्रक के साथ चल रही दो कारें भी रुकी और उसमें सवार लोग भी उतरकर भागने लगे। हालांकि पुलिस ने इन सभी को दौड़ाकर पकड़ लिया है। सख्ती से पूछताछ करने पर उन्होंने बताया है कि ये लोग गोवंश की तस्करी कर रहे थे और उन्हें ट्रक में लाद कर लोहरदगा जिले के बूचड़खाना पहुंचाने जा रहे थे। पारा शिक्षक वेतनमान को लेकर सड़क पर उतरे। Ranchi में पारा शिक्षकों का सीएम आवास के सामने प्रदर्शन हुआ। वेतनमान की मांग को लेकर पारा शिक्षक सीएम आवास घेरने के लिए राजधानी की सड़क पर उतरे। सरकार पर वादा खिलाफी का आरोप लगाते हुए उन्होंने जमकर नारेबाजी की है। एक ओर जहां राज्य सरकार सहायक अध्यापक नियुक्ति में टेट पास सफल अभ्यर्थियों के लिए सीटें आरक्षित कर शिक्षकों का नियमित नियुक्ति करने की तैयारी में है, वहीं दूसरी ओर टेट पास सहायक अध्यापक वेतन मांग की मांग को लेकर आंदोलन कर रहे हैं।